दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, सीएम नीतीश का बड़ा तोहफा, मेडिकल और इंजीनियरिंग कॉलेज में लड़कियों के लिए तैंतीस फीसदी सीट रिजर्व। जी हां, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने लड़कियों को बड़ा तोहफा दिया है। सरकारी नौकरी में आरक्षण के तर्ज पर मेडिकल और इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन में भी लड़कियों को तैंतीस परसेंट आरक्षण देने की घोषणा की गई है। सीएम ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से बैठक करके ऐलान किया है कि राज्य के मेडिकल और इंजीनियरिंग कॉलेज में लड़कियों के लिए तैंतीस प्रतिशत सीट आरक्षित की जाए। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की बैठक में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से अभियंत्रण विश्वविद्यालय और चिकित्सा विश्वविद्यालय स्थापित करने के संबंध में प्रस्तावित विधेयक को प्रस्तुतिकरण दिया गया। अगली बड़ी खबर, मशरूम उत्पादन में देश में तीसरे नंबर पर पहुंचा बिहार, बीते 10 सालों में तेजी में बढ़ा कारोबार। जी हां, बिहार के ग्रामीण इलाकों में लगभग 70 प्रतिशत लोग आज भी कृषि पर निर्भर है। किसान आमतौर पर धान, गेहूं, दलहन और तिलहन उपजाते हैं। वहीं सब्जियों और फलों की खेती भी की जाती है। लेकिन बीते 10 सालों में किसानों ने एक्सपेरिमेंट करना शुरू कर दिया है। वहीं सरकार भी किसानों के इस काम में मदद कर रही है। इसका नतीजा है कि बिहार मशरूम उत्पादन में देश में तीसरे नंबर पर पहुंच गया है। आपको बता दें कि इस संबंध में बिहार सरकार में मंत्री और जेडीयू नेता संजय झा ने ट्वीट करके जानकारी दी है। उन्होंने ट्वीट करके लिखा कि बिहार मशरूम उत्पादन में देश में तीसरे नंबर पर पहुंच गया है। वर्ष 2020 और 21 में इक्कीस हजार तीन सौ पच्चीस टन मशरूम का उत्पादन हुआ है। अगली बड़ी खबर, पंचायतों में परामर्शी समिति को राज्यपाल की मोहर, एक दिन पहले सरकार ने लिया था निर्णय। जी हां, पंचायतों में बनाए जाने वाले परामर्शी समिति के प्रस्ताव पर राज्यपाल फागू चौहान ने मंगलवार को अपनी मोहर लगा दी है। इसके एक दिन पहले पंचायतों में परामर्श के गठन पर सरकार ने निर्णय लिया था। पंचायती राज के करीब ढाई लाख जनप्रतिनिधियों का कार्यकाल 15 जून को समाप्त होने जा रहा है। राज्य में कई वजहों से पंचायत चुनाव समय से नहीं कराया जा रहा है। ऐसे में सरकार ने निर्णय लिया है कि चुनाव नहीं होने तक पंचायत, ग्राम कचहरी, पंचायत समिति, जिला परिषद में परामर्शी समिति का गठन किया जाएगा। अगली बड़ी खबर, 15 जुलाई से बंद हो जाएगा Mithapur bus stand, Pataliputra bus terminal से खुलेगी सारी बसें। जी हां, बड़ी खबर सामने आ रही है कि नगर विकास एवं आवास विभाग के सचिव आनंद किशोर ने मीठापुर बस स्टैंड को बोरिया स्थित पाटलिपुत्र बस टर्मिनल में शिफ्ट करने का आदेश दे दिया है। विभाग ने 15 जुलाई तक मीठापुर बस स्टैंड को पूरी तरह से बंद करने और पाटलिपुत्र बस टर्मिनल को शुरू करने का निर्देश दिया है। नगर विकास एवं आवास विभाग की समीक्षा बैठक में प्रधान सचिव आनंद किशोर ने अधिकारियों को 15 जुलाई से पाटलिपुत्र बस टर्मिनल से सभी बसों को पूर्णतया संचालित करने का निर्देश दिया है। अगली बड़ी खबर, पाँच जून से शुरू होगी बिहार की डेढ़ दर्जन पैसेंजर ट्रेनें। आइए जानते हैं पूरी जानकारी। कोरोना के बढ़ते प्रकोप और यात्रियों की घटती संख्या के कारण रद्द कर दी गई कई पैसेंजर ट्रेनों को फिर से शुरू किया जा रहा है। पूर्व मध्य रेलवे की ओर से इसके बारे में जानकारी दी गई है। इन ट्रेनों के चलने से यूपी बिहार के यात्रियों को बड़ी राहत मिलेगी। यह ट्रेनें डेमो और मेमो स्पेशल पैसेंजर बनकर पाँच जून से पटरी पर दौड़ेगी। यात्रियों की सुविधा के मद्देनजर पूर्व मध्य रेल क्षेत्राधिकार के विभिन्न रेलखंडों से संचालित की जाने वाली पूर्व में स्थगित 24 पैसेंजर स्पेशल ट्रेनों का परिचालन 5 जून से पुनर्बहाल किया जा रहा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सभी ट्रेनों का ठहराव समय और मार्ग पहले की तरह होगा, इसमें किसी तरह का बदलाव नहीं किया गया है। इन पैसेंजर ट्रेनों के शुरू होने से यूपी के बलिया, गाजीपुर, चंदौली के यात्री को बिहार के विभिन्न जिलों में जाने में सुविधा होगी। इसके साथ ही बिहार के दरभंगा, सहरसा, राजगीर, गया, वैशाली, सोनपुर, कटिहार, समस्तीपुर आदि जिलों के यात्रियों को भी राहत मिलेगी। अगली बड़ी खबर, बिहार के अड़तीस शहरों के लिए रवाना हुई टीका एक्सप्रेस। चौदह सौ सैंतीस वार्ड के 45 प्लस के अट्ठासी लाख अड़तीस हजार लोगों का होगा वैक्सीनेशन। जी हाँ, 121 टीका एक्सप्रेस आज से बिहार के चौदह सौ सैंतीस शहरी वार्ड के अट्ठासी लाख अड़तीस हजार आठ सौ पंद्रह लोगों के वैक्सीनेशन का बड़ा टास्क लेकर निकल गई है। गाड़ियों की कमांड जिला मुख्यालय के पास होगा, जहां से अभियान का शुभारंभ होगा। यूनिसेफ और केयर इंडिया के सहयोग से होने वाले वैक्सीनेशन के इस विशेष अभियान में 45 प्लस से अधिक उम्र के लोगों को उनके घर के पास वार्ड में टीका दिया जाएगा। टीका एक्सप्रेस बिहार के 38 जिलों के 18 नगर निगम के कुल चौदह सौ सैंतीस वार्डों में जाएगी। साथ ही आपकी जानकारी के लिए बता दें कि टीका एक्सप्रेस में कुल 121 गाड़ियों को शामिल किया गया है। एक गाड़ी को एक दिन में 200 लोगों के टीकाकरण का लक्ष्य रखा गया है। ऐसे में 212 गाड़ियों को कुल लक्ष्य 24,200 दिया गया है और इसे हर हाल में पूरा करने का निर्देश दिया गया है। आदेश है कि इन वाहनों से सारे क्षेत्रों में 45 प्लस आयु के अधिक उम्र के लाभार्थियों का कोविड नाइन्टीन टीकाकरण उनके घर के पास टीका एक्सप्रेस द्वारा किया जाएगा। अगली बड़ी खबर, बिहार के विश्वविद्यालयों में होगी अतिथि शिक्षकों की नियुक्ति, सरकार ने 10 जून तक मांगी रिक्तियां। जी हाँ, बिहार के सभी विश्वविद्यालयों में अतिथि शिक्षकों की नियुक्ति नए नियम से होगी। कुलाधिपति कार्यालय की ओर से इस संबंध में सभी कुलपतियों को निर्देश दे दिया गया है। जिन विश्वविद्यालयों में अतिथि शिक्षकों की 11 माह की सेवा पूरी हो चुकी है, वहाँ नए नियम के तहत उनकी सेवा नवीकृत होगी। ऐसे शिक्षकों के कार्य निष्पादन का मूल्यांकन होगा, तभी उसके आधार पर उनकी सेवा नवीकृत करने का निर्णय लिया जाएगा।
आगा।
आधिकारिक तौर पर मिली जानकारी के मुताबिक कुलाधिपति कार्यालय ने विश्वविद्यालय से अतिथि शिक्षकों की नियुक्ति की सूची 10 जून तक मांगी है। स्थायी शिक्षकों की कमी से जूझ रहे विश्वविद्यालयों में 11 महीने का कार्यकाल पूरे करने वाले अतिथि शिक्षकों की सेवा नवीकृत करने की प्रक्रिया इसी माह से शुरू होगी। अगली बड़ी खबर, बिहार में दम तोड़ने लगा है कोरोना। 24 घंटे में मिले मात्र ग्यारह नए मरीज, आंकड़ा पहुँचा बारह हजार पाँच सौ नब्बे। जी हाँ, बिहार में कोरोना अब दम तोड़ने लगा है। प्रत्येक दिन संक्रमित मरीजों की संख्या में कमी दर्ज की जा रही है। स्वास्थ्य विभाग की ओर से मिली जानकारी के अनुसार पिछले 24 घंटे में कोरोना के बिहार में मात्र ग्यारह नए मरीज मिले हैं। इसके साथ ही कुल एक्टिव केस की संख्या घटकर बारह हजार पाँच सौ नब्बे तक रह गया है। हालाँकि अभी तक सबसे ज़्यादा कोरोना के नए मरीज राजधानी पटना में मिल रहे हैं। पटना में पिछले 24 घंटे में कोरोना के 126 मरीज मिले हैं। वहीं अगर रिकवरी रेट की बात करें तो बिहार में ठीक होने वाले की रिकवरी दर संतानवे दशमलव अड़तालीस प्रतिशत तक पहुँच गई है। अभी तक कुल छः लाख इक्यानवे हजार दो सौ चौंतीस मरीज ठीक हो चुके हैं, जबकि पिछले 24 घंटे में एक लाख नौ हजार तीन सौ उन्नीस लोगों की कोविड जांच हुई है। अगली बड़ी खबर, बिहार में थमी दूसरी लहर, 38 में से सैंतीस जिलों में मिल रहे हैं 100 से कम नए संक्रमित। जी हाँ, राज्य के सर्वाधिक प्रभावित जिलों में कोरोना संक्रमण की स्थिति तेजी से सामान्य हो रही है। कई बड़े जिलों में अप्रैल में 500 से लेकर छत्तीस सौ पचासी तक नए संक्रमित की पहचान की गई थी। खास बात यह है कि बिहार में कोरोना की दूसरी लहर के दौरान संक्रमण की रफ्तार जितनी तेजी से बढ़ी, उतनी ही तेजी से इसमें कमी भी आती गई। राज्य में अब 38 में से सैंतीस जिलों में 100 से कम नए संक्रमित मिल रहे हैं। वहीं राज्य में 10 ऐसे भी जिले हैं जहां 10 से कम नए मरीज रोजाना मिल रहे हैं। अगली बड़ी खबर, बिहार में 18 से 44 उम्र वालों को कोरोना का टीका देने पर लगा ग्रहण, 6 जून तक आ सकती है नई खेप। जी हाँ, राज्य में 18 से 44 आयु वर्ग के लोगों को टीका के लिए अभी और इंतजार करना पड़ेगा। प्राप्त सूचना के मुताबिक 6 जून को टीके की नई खेप आने के बाद 7 जून से इस आयु वर्ग का टीकाकरण होना है। पूर्व में 29 मई को ही टीका आने की बात की गई थी, लेकिन उस दिन टीका नहीं आ पाई और इस वर्ग का टीकाकरण फिर से चालू नहीं हो पाया। अगर हम पटना की बात करें तो जिले में सबसे ज़्यादा आबादी युवाओं की है। ऐसे में 18 से 44 आयु वर्ग का टीकाकरण करीब एक सप्ताह से बंद होने के कारण अभियान की गति भी धीमी हो गई है। इस वर्ग में अभी सिर्फ सरकारी कार्यालयों में ही टीका लगाया जा रहा है, जिसकी संख्या भी काफ़ी कम रही है।
अगली बड़ी खबर, अब राज्य में खुलने लगा सैलून, फर्नीचर और स्टेशनरी की दुकानें, लोगों ने अपनाया कोविड प्रोटोकॉल। जी हाँ, दो जून से आठ जून तक दुकानों और प्रतिष्ठानों के खुलने एवं बंद करने के संबंधी दिन एवं समय का नए सिरे से निर्धारण किया गया है। बात करें पटना जिला की तो दुकानें और प्रतिष्ठान अब तीन श्रेणियों में बांटकर अलग अलग निर्धारित दिन पर खुलेंगे। इनके खुलने का समय सुबह छह बजे से दोपहर दो बजे तक होगा। आपको बता दें कि पटना में अब electrical goods, electronics, salon, parlour, automobile से जुड़े तमाम दुकान, वाहन प्रदूषण केंद्र, फर्नीचर की दुकानें, स्टेशनरी और सौंदर्य प्रदान की दुकानें खुलेगी। राज्य के अन्य जिलों में भी वहां के डीएम के निर्देश अनुसार ऐसी दुकानें अल्टरनेट डे पर खुलेगी। साथ ही आपको बता दें कि लॉकडाउन का पालन कराने व खोलने वाले दुकानों पर नजर रखने के लिए दंडाधिकारी व पुलिस पदाधिकारियों की कई टीमें सड़क पर रहेगी। वह तमाम टीम सड़क पर लॉकडाउन का पालन व दुकानों के अंदर कोविड प्रोटोकॉल के तहत नियमों का पालन कराएगी। इसके साथ ही अगर कोविड प्रोटोकॉल का उल्लंघन किया गया तो दुकानों को तत्काल बंद भी करा दिया जाएगा। अगली बड़ी खबर, किराए पर रहने वालों के लिए आई बड़ी खबर, सरकार ने नए कानून को दी मंजूरी, पहली बार मिलेंगे ये अधिकार। जी हाँ, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में बुधवार को केंद्रीय कैबिनेट की बैठक हुई। इस बैठक में किराए के कानून पर बड़ा फैसला लिया गया है। प्रधानमंत्री ने इस कानून को मंजूरी दे दी है। यह कानून सभी प्रदेशों में समान रूप से लागू होगा। फैसले में कहा गया है कि मॉडल टेनेंसी एक्ट को या तो नए रूप में लागू किया जाए या फिर पहले से चले आ रहे रेंटल कानून को संशोधित कर लागू किया जाए। आपको बता दें कि नए कानून के मुताबिक प्रॉपर्टी मालिक और किराएदार दोनों को एग्रीमेंट साइन करने के बाद संबंधित अथॉरिटी का मासिक किराया, किराए की अवधि और मकान मालिक और किराएदार पर रिपेयरिंग के छोटे बड़े काम की जिम्मेदारी जैसे तमाम जानकारियां देनी होगी। बाद में अगर कोई विवाद हुआ तो दोनों पक्ष अथॉरिटी के पास जाएंगे। साथ ही नए कानून के बारे में कहा गया है कि यह रेंट से संबंधित पूरे कानूनी ढांचे में बड़ा बदलाव करेगा, जिससे देश में रेंटल हाउसिंग में तेजी से प्रगति होगी। इससे हर तरह के विकास में तेजी देखी जाएगी। इस नए कानून की मदद से देश में रेंटल हाउसिंग मार्केट को बढ़ाने की कवायद है। सभी इनकम ग्रुप के लोगों के लिए रेंटल हाउसिंग की व्यवस्था हो सके और जिन लोगों को बेघर होने की समस्या से जूझनी पड़ती है उन्हें भी इस कानून से बड़ी मदद मिलेगी। अगली बड़ी खबर, पटना यूनिवर्सिटी ने रद्द किया नामांकन टेस्ट, अब बारहवीं के नंबर पर ही होगा ग्रेजुएशन में दाखिला। जी हां, पटना विश्वविद्यालय के द्वारा इस बार कोरोना के प्रकोप व छात्रों की स्वास्थ्य की सुरक्षा के मद्देनजर नामांकन टेस्ट नहीं कराने का निर्णय एकेडमिक काउंसलिंग की बैठक में लिया गया। इंटर में अच्छे अंक पटना विश्वविद्यालय में एंट्री दिला सकते हैं। आपको बता दें कि पहले जब एंट्रेंस टेस्ट होते थे तब इंटर में सिर्फ पास होना अनिवार्य था। एंट्रेंस टेस्ट का परफॉर्मेंस मायने रखता था। इस बार इंटर के मार्क्स मायने रखेंगे, जिनका अंक अधिक होगा उनका नामांकन विश्वविद्यालय में होगा। सारी प्रक्रिया ऑनलाइन ही होगी, सिर्फ बीएड, एलएलबी व बिलीव में यह प्रक्रिया नहीं रहेगी।
अगली बड़ी खबर, बिहार में बाढ़ के खतरे की अब पहले मिल जाएगी जानकारी, बहत्तर घंटे पहले मिलेगा अलर्ट। जी हां, इस साल बाढ़ की त्रासदी झेलने वाले बिहार के लिए एक अच्छी खबर है। बिहार में बाढ़ के प्रभाव को कम करने के लिए जल संसाधन विभाग आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर आधारित अत्याधुनिक तकनीक के साथ अब ड्रोन का भी इस्तेमाल करेगा। ड्रोन का इस्तेमाल बाढ़ के दौरान तटबंधों के रियल टाइम मॉनिटरिंग में किया जाएगा। इस पहल से बहत्तर घंटे पहले ही बाढ़ की जानकारी मिल सकेगी। इस पूरी व्यवस्था में विभाग की संस्था बाढ़ प्रबंधन सुधार सहायता केंद्र स्थित मैथमेटिकल मॉडलिंग सेंटर की महत्वपूर्ण भूमिका रहेगी। यह संस्था आंकड़ों का विश्लेषण कर अगले बहत्तर घंटे की स्थिति का सटीक पूर्वानुमान जारी करेगी। और अंत की बड़ी खबर, इग्नू सत्रांत परीक्षा के लिए 15 जून तक भरे फॉर्म, असाइनमेंट जमा करने के बाद ही छात्र भरे परीक्षा फॉर्म, परीक्षा की नई तिथि जल्द होगी जारी। जी हाँ, इग्नू की स्वतंत्र परीक्षा जून 2021 के लिए परीक्षा फॉर्म भरने और असाइनमेंट जमा करने की तिथि बढ़कर 15 जून तक कर दी गई है। छात्र असाइनमेंट जमा करने के बाद ही परीक्षा फॉर्म भर सकते हैं। परीक्षा की नई तिथि जल्द जारी होगी। इग्नू अध्ययन केंद्र पूर्णिया के समन्वय प्रोफेसर गौरीकांत झा ने बताया कि असाइनमेंट जमा करने की अंतिम तिथि को बढ़ाकर 15 जून 2021 तक किया गया है। साथ ही उन्होंने बताया कि पात्रता प्राप्त ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने अब तक स्वतंत्र परीक्षा के लिए सत्रीय कार्य जमा नहीं किया है, वे अपना सत्रीय कार्य ऑनलाइन माध्यम से गूगल फॉर्म द्वारा अथवा ऑफलाइन माध्यम से शिक्षार्थी सहायता केंद्र पर जमा कर दे। ग्रामीण विकास व अनुवाद अध्ययन से जुड़े छात्र अपने प्रोजेक्ट रिपोर्ट भी विश्वविद्यालय के होम पेज www.ignou.ac.in पर online software link project upload dot IGNOU dot A C dot in पर जाकर या इग्नू मुख्यालय क्षेत्रीय केंद्र पर ऑफलाइन माध्यम से जमा कर सकते हैं। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार में स्कूल कॉलेज कब से खुलनी चाहिए, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।